जेहिंद नमस्टार मेरे शेयर लाड़नों लाडलियो सभी को स्वागत आए गुड इमिनिंग जेहिंद सभी को एक बार बोली भारत माता की आज़ी जे जल्दी से करते हैं आज की रिजनी के कलास के शुरुआत आप सभी के साथ आज जेहिंद सभी को जल्दी जुड जाये लेके लाड़नों गुड इमिनिंग सभी को राम राम श्याम श्याम सश्याकाल जेहिंद जी जेहिंद जी राम राम जी तो लाड़नों आज वोदे की जल्दी से करते हैं शान्दार इजनी कलास के शुरुआत आप सभी के साथ मैं रंग सर्बतों का तू मीठे गाट का पानी मैं रंग सर्बतों का तू मीठे गाट का पानी तुझी खुद में गोल दे तो मेरे यार बात बन जानी रंग सर्बतों का तू मीठे गाट का पानी शाजरा सवेरा मेरा चुनवर का कजरा अंदेरा तेरी जलती लो कत्रा मिला जो तेरे दरबर का महला कुन फाया कुन जब कई पर कुछ नहीं भी नहीं था तु ही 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 था जो है तुझ में सहमाया जो है मुझ में सहमाया लाड़ लो आज़री सभी को जैहिंद नमस्कार एक बार देंके बताईए आपके से सभी बड़ी आए देंके कितना दोसा बोली भार आया है अत्मा ताकी आपको हमारा जो एप्लिकेशन है बले इस्टोर पे कमांडो अकेडमी के नाम से जिसने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है जल्दी से कर लो कमांडो अकेडमी के नाम से लाड़ लो ज्यान अगना इस पर अभी टेस्स ऐसे जी डिगी चल्दी अदर 50 सुपिर में कर रखिए अंतिम समय है अगर आप आप आखरी परहार एक बार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं इसी नाम से नाम से हमारा टेलीग्राम गर्फ है जो आपको टेलिग्राम पर मिल जाएगा कमांड अकेडमी के नाम से आप मेरे सेdefinedनल सकते हैं मेरे डा आरेटी विराट डबल डेस ठीक है लाडलो कलासों की टाइमिंग आप सो भी को पता होगी नो बजे सुबह स्टेटिक की कलास होती है 11 बजे मेत की कलास आज जिन्दी की मिराथन इसलिए एक कलास नहीं हुई थी और 3 बजे जिन्दी की कलास होती है और रोज रात आट बजे ये आपकी रिजनिंग की शांदार कलास होती है लाडलो आजी लाडलो ध्यार रखना अंतिम बार है यनि आखरी की आपके शन बच्चे आखरी मोका है SSGD पेपर में आपके परिंदों को मंजिल मिलेगे यकिनन उनके पहले में पंक बोलते हैं अग सर्वों लोग खामोश लेते हैं जमाने में जिनके होनर बोलते हैं गजब की लाइन है अपने जहन में बिठा लो ठीक है बहुत ही गजब की लाइन है जहन में बिठा लो रखिए और जितने हमारे साथ जूरे आप जूरे रहे हम हर रोज जो भी शिफ्ट में जो भी पेपर होगा उसके लगबग लगबग की उसना आपको यहां पर शोल कराएंगे पूरी कोंसे करेंगे कि पूरे के पूरे पेपर एज जिटीज आपके शामने रख दी जल्दी च जितने भी लाड ले थे कि दबा के लाइक और शेयर कर दीजे लाड दो फिर करते हैं कलास की जमा जम शुरुआत पुली भारत माता की जोर से सरी एक बार बाबू वाला डायलो अरे बाबू वाला छोड़ो यार बाबू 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 अभी बीच में चलता रहेगा बाबू सोना एक बार जल्दी से जल्दी जल्दी लाड दो यार रखना ऐसे जीडी का पेपर सो क्यूशन का जो पेपर होने वाला जिसने अभी तक डेमो नहीं लिया है मेरा वीडियो में बना दिया देख लीजिए डेमो किस वरकार से लेना है आप जा सकते हैं नीचे लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में उस पे क्लिक करके आप डेमो ले सकते हैं ठीक है जैसे कलाश खतम हो उसके बाद में सो क्यूशन का पेपर आप वहाँ पर हाल कर रखते हो अपने आपको जा सकते हूँ जितने भी लाट ले है रख वोशला वो मंजर भी आएगा पैसे के पास सलकर समंदर भी आएगा लाड़ो पैसे के पास बَّास का शमंदर आये नाये तम्हारे पास में शमंदर तुम्हारे के सामने है बस दूब के मार लो उन्दर टीक है इतनी jáँ अन्तिम समय है अन्तिम परहार है आखरी बार है यह मान के चलिए कि मेरे लिए सिर्प यही है याद रखना कि बहुत सारी चीज़ें इसी होती है जिन्दगे में जिनको अगर जिस इंसान ने ठान लियागी मेरे को ये करना ही करना है वो किया ही किया आज तक वो फेल नहीं हुआ है और आपका भी आखरी समय है अच्छा एपक तेरा ख्वाब नजारा ही रहेगा एपक तेरा ख्वाब नजारा ही रहेगा तू बेचारा है बेचारा ही रहेगा कस्मीर हमारा था और हमारा ही रहेगा इसमें कोई शक वाली बात नहीं है लाड लू ठीक है तो बोले ने कि इंकलाब तलिए एक शांदार जो तो उसके साथ करते हैं. कलास के फिर्वात लाडर लो आजी राम राम सुभी को राम राम शाम से आप सभी के हो गए हैं. जल्दी से बजादेंगे वाले गाड़ां हम यह चलाएंगे. डीजे वाले बजादेंगे बजादें मैं बार जितने भी लाट़ ले जूट चुक्ते हैं, शाढ़े 300 लड़के हैं मेरे भावी मेगो भावी पहुची बनने वाले है भावीшие सेयर के लाट़ लू। ताकि जितने भी और लोग हैं कम्पिटिशन में भी आपके पता चलेगा कि किसमें कितना है दम आज देशियां जी देशियां इसमें छुपाना क्या खून में गदारी ना से लाट लो जब डीजे बजाओ गड़े तो पड़ो जी फोन निकालेगा तो उसको एक लाइन बोल देशियां मेरी ते उचे कोल सा तुहु बार बार काड के दिखावे फोन ने जा मिला ले मिला ले तेरे बड़े डोन ने छोटु पाणी पिक के आजा तेरा फूल रहा से दम जहा हम कैड़े हो जे उत मेटर कतम ठीक है संजदत उस ताद मान रा क्या यारन तेरा गर में लहू तो सीधी गोली मारन है एलाइड बोल देड़ा उसको ठीक है चलिए लाड़ लो करते हैं खिलाज की सुर्वाद पहला क्यूशन आपकी सभी के समझ सूर्ये तारा तो ग्याद करिए इनमें से कौन सा होगा पूर्ये का समझ जिस परकार तारा से है तो रात दिन पिस्तर नींद कभूतर पक्षी दिया और प्रकास पताए कौन सा होगा से यांसा जल्दी से जल्दी से नहीं लाड़ लो जल्दी से ताद मान राक्या यार नहीं है तेरा गार में लहूत तो सिद्धी गोली मारना है यह चोटी मोटी धम में कैसे डरे नहीं कोई चोटू पाणी पिक के आ जा तेरा भूल रहा से धम जल्दी उताओ देगा लाड़ लो आप मेंसे 59 परसेंट लोग बोल रहे हैं कि कबुतर पक्सी कितने परसेंट 59 लोग कि आप इस बात से सहमत है तो लिखे येस और ड़कर नई सहमत है तो लिखे नो बताइए सूरिय तारा आप मेंसे ज्यादातर लोग यानि उनपचास से ये माइनस हो गया 43 परसेंट लोग बोल डेवेटा 43 जनी 43 परसेंट लोगों का मानना है कि आंसर ये है क्या येस और नो और लिए लिए कि येस और नो चलिए लाड़ लो अब मैं बता देता हूँ देखो सूर्य एक परकार का क्या है भई पक्सी है तो बात ये सही है जिस परकार से सूर्य एक परकार का तारा है और तू हमारा बहुत प्यारा है और कबूतर एक परकार का पक्सी बिल्कुल नहारा है ये कबूतर है ना बहुत चालू आदमी ता पुराने जमाने में जितने भी कंड वहिए ना ये लेला मजनोडे इसी की वज़े से हो आज कल इसे की वा जुरिज है तो तुम आज कल वोट से इस्टाग्राम का गाम करते हो ना ये कभूतर पहले कड़ सुखा भाई तुमसे ठीक है पहले सब से चालू जो कर गोई पक्ष्थाना वह यता कभूतर ये जो तुम अबकल बाबू सोना करते ते ने पहले कबुतर लेकर जाता था वो बाबू सोना थिक है बाबू सोना तुम आजकल क्या है कि Online कर ले तो Instagram से एर वोड सबकी के कभूतर के काम थे बहुत चाल्दू टाइब का आजमी था ध्यान रगना कभूतर दिखे ना इजत किया गरो दुआ सलाम किया गरो ठेक है कि दुआ सलाम रखा करो कभूतर से जिज दिन नेट बंद हो जाएगा न तो फिर वही नेट काम में आएगा । चलिए जिए जिए ले किसन में। तेरा गुंचाली शत्रा । तो गरम पान लेके आ रहे हैstorm है कभूतर जा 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 मेरे पहले प्यार की पहले चिटी महबूब को पहुंचा है जब ठोबें लेकर तेरा गुंचाली शत्रा क्या ओहो वावा क्या बात है यह बहुत कमाल की त्यारी है तो बहुत गजब के आदमी हो लाज़ लोग कंप्यम्टर बेश्ट एग्जाम है ध्यान रगना एक विशेश करके जब भी आप कंप्यूटर किसी भी कंप्यूटर पे जब आप ऑपरेट करने जाओगे जहाँ पर एक्जाम दोगे आप S.S.E. G.D. का विशे सूसना सुन लेना ध्यान आके S.S.E. G.D. का एक्जाम आपको पता कंप्यूटर बेस्ट एक्जाम है ठीक है तो जब आप कंप्यूटर को वहाँ पर जाके देखोगे कंप्यूटर की कोई वहाँ टूटी हुई तो नहीं है एक बार अच्छे से देख लेना माउस को अच्छे से सला के देख लेना स्कूल करके देख लेना नहीं तो अगर एक बार आपका टाइम शुरू हो गया पेपर शुरू हो गया उसके बाद में कोई निदान नहीं है अगर नहीं हुआ तो उसका निदान है ठीक है बिल्कुल सही तेरती गुंचालीज सर्तरती ठीकावन यहने तीन बार गुना किया गया है बई चालिए अगला क्यों से लेते हैं जिस परकार ओडो मिटर दूरी के लिए है उसी परकार कमपास गती, पदियात्रा, सुई और दिशा कमपास ओडो मिटर से दूरी नापते हैं तो कमपास से क्या करते हैं बेटा सर कभूतर कितने का रिचार्ज करवाना पड़ेगा कब उत्तर के लिए बेटा रिचार्ट बहुत तगड़ा होता था भेले बताओ भाई बताओ बेटा जल्दी लेने गया रख दिया जल्दी बताओ देखो लाड़ लो जिस परकार ओडो मिटर तूरी मापने का एक यंत्र है उसी परकार कमपास जल्दी बताओ भाई आप में से ज़्यदा तर लोग बोल रहे हैं छीतर परचेंट लोग बोल रहे है गुरू जी दिशा क्या आप मानते हो दिशा सही है दिशा जो तुमारे महले में रते होग वाली नहीं दिशा कौनसी वाली यह वाली direction वाली ठीक है हाँ जी बिल्कुल सही है compass दिशा देखते हैं compass एक घड़ी टाइप ऐसे होता हूँ दिशा आप जैसे गुमोगे नो दिशा होताएगा यह कौन सी दिशा है जंगल में में प्रीडिंग में बहुत सारा काम में आता हूँ ठीक है जिस परकार नाटक अभीनेता के लिए उसी परकार है सहागान किसके लिए नाटक अभीनेता के लिए तो सहागान किसके लिए सोर की समता, संगीतकार, पियानो और टकर बताओ भई जल्दी बताओ लव यू गुरुजी लव यू टू मेरे लाड़ने बहुत सारा लव्यू बोलो जुबा केशरी दाने दाने में केशर का दम कहां जाओगे जुबा से दूर ना जापाओगे मेरे लाड़ लो जल्दी बताओ आजी ओहो इस बार कहियों की बेडा गर को गया कहियों की डूब गई है ओहो ओहो तक का पुलट हो गया कहियों का बताओ देखे क्या होगा अंसर कहियों की भेस पाणी में गई है इस बार कहियों की भेस पाणी में गई है जो पियानो बताओ पियानो वाले सही अंसर है क्या आपका पियानो वाले कौन कौन है भाई देखते कितने पर्जेंट बारती ये पियानो वाले हैं ओहो बड़े आए पियानो वाले लार लो जिस परकार नाटक में अभिनेता भाग लेते हैं नाटक में कौन भाग लेते हैं अभिनेता उसी परकार सहगान में संगीतकार भाग लेते हैं लेते हैं भाई संगीतकार भाग लेते हैं सहयगान में बताओ निवलिकित विकलपा में से विशम यनि इनमें से अलग कौन सा है जल्दी बताओ इनमें से अलग कौन सा है और देखो और देखो और देखो और देखो जल्दी से और देखो और करेक्शन मिल गया तो बताओ भाई जल्दी करिए भाई वोट करिए जल्दी जल्दी दीजे लेगे लाड़ लो आंसर अरे भाई इतना एजी क्यूंसन है इससे आगे क्या जान लोगे क्या बच्चे की देखो क्या हुआ है माइनस दो माइनस दो क्या हुआ भाई इसमें माइनस दो का नियम लगा है बात मानते हो मेरी हाँ जी मार नहीं पड़ेगी माइनस दो माइनस दो इसमें भी माइनस दो का नियम लगा है माइनस दो माइनस दो इसमें भी माइनस दो का नियम लगा है बिल्कुल अलेग मुलू जुबा के स्री बाबू बता दो क्या होगा अंसर बतो इनमें थे अलग कों सा 13, 7, 9, 11 बतो कों सा अलग है जल्दी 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 लाड़ो जल्दी जल्दी और जिसने अभी तक लाइक नहीं टोगा भाई फोजियों के कलास में लाइक की कमी ये तो बात अहजम होने वाल नहीं है छहसो बच्चे लाइव है छहसो तो लाइक होने ही चाहिए भाई ठोगी ने कि एक बार अपना दिल खोल गे लाइक वाला बटन और शेयर करते रही जे लाड़ो कलास को होता कि आपके और भी जितने भाई पराणी देख रहे हैं उनको भी मजा आए बताएं देख रहे हैं गिव दर राइट अंसर मैं कमेंट देख रहा हूता कि आपके पास मैं 30 से किंड सिकराया जी 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1 क्यों कि लाड़ लो यहां पर 13, 7 और 11 यह क्या है अब भाजे सेंग्या क्या है अब भाजे दूसरी बात यहां पर 9 एक माते से संक्या जो एक वर्ग संक्या है क्या भाई एक वर्ग संक्या तो अलग हुई कर नहीं हुई अरे हुई कर नहीं हुई अलग भाजी गुर्जी हो गए यह लग तो फिर क्या यही तो मैं बोल रहा हूँ कि अलग साइداी है कि अलग साइए कि अलग को तला कि अलग सीतरल पेड़स करूँ के गारके ऑख हद मांओं कि पीगा से ठोक लाइक है देख हाँ भई, बहुत सारे लोगों ने पिया है अगर मा का दूद पिया तो लाइक ठोके बता इसका आंसर आप में से 90 परसेंट गलग दे दिया भई, बहुत सारे लोग फेल होगे 90 परसेंट क्या बात है अगर इतने इजी कि उसने में आप फेल होंगे तो आपके कैसे गाड़ी चलेगी भई, आपके तो भेंस पाणी में चली जाएगी कहा चली जाएगी, भेंस पाणी में चली जाएगी और भेंसका तो कुछ ना बेटा भेंसा जाएगी क्योंकि भेंसका तो कितने में रहने वाली है तुम ना पाओगे फिर पाणी में से बावुशो ना बावुशो ना करते रहोगे भई अरे देखो बुद्धी जी भी ओ देखो इनका योग करो कितना होगा आठ दो तीन पाच और तीन आठ दो साथ और एक कितने होगे वाई दस साथ और साच और दो चोड़ा तो चैए आठ और एख अब देखो अलग कौन सी है एक मात्र विश्म संक्या यानि इसका योग विश्म है तो ये क्या हो जाएगी रहत हो जाएगी बताओ देखना सुनना सोचना और चखना देखना सुनना सोचना और चखना इन्हें से अलग बता दो आप आज आज जाएंगे कि आप में से कितनों में दम है किसकी तयारी है ओहो चखना अरे धारू वाला चखना नहीं है बताओ भाई बताओ भाई बताओ भाई अलग कौन सा है इसका जो आन से बता दे के मान लेगे कि उसमें बहुत ही तकड़ा दम है भाई बहुत ही बड़ी है लेवल की उसको रिजिनिंग आती है और घजब का उसका दिमाग दोड़ताओ गोड़ों की तरह है बताओ देखे मैं आपके कमेंट इस बार खुद नीजी रूप से पढ़ रहा हूँ कमेंट करिए देखे अपनी और अंतिम दस शेकिन आपको देता हूँ दस नो आठ साथ चै पांच चर तीन दो एक करिए कमेंट सरीता यादो बिल्कुल सही निस्रा गलत यह जो चखना बोल रहे है न अभी टाइम है चखने का लेकिन वेटा भावनाओं को कंट्रोल में रखी है चmmने का टाइम है, भी बाससही है, आपकी लेकिन, पेखमको जिए है, तब तक नहीं. विकास घौदरा बिलकुल गजब यहांसर है, आपका, सुमण जी, गोविन जी, आपने आंसर नहीं दिया, भीमेरा नाम ले लो. ५ुमन को सुभ़ा बिलकुँ सही आन से घजब का अँश दिया भई, बाकी कोई है जो सही आन सर डवल चेनल से लाइट ठोको भई लाड़ो अगर आपकी मा का दूध पिया जिए लाइटinger चौखे बतो तो मैं तो ठोके हो थो लाइक देगे आज हम देखते कितनों ने माँ का दूद पिया देगे दो कि लाइक से ठोके जो माँ खाल देखो नेटा यह ओड है कोई तो देना चाहता है अन्सर देखो देखना सुनना और चखना ये तीनों अपनी ग्यानेंद्रियों से होता है किसे होता है ये अपनी ग्यानेंद्रियों से होता है सोचना बिल्कुल अलग है सोचना बिल्कुल है अलग है तो अलसर क्या हो जाएगा सोचना के सोच कर सोचो साथ क्या जाएगा ट्रक के पीछा लाइन लिखी होगी होती ना थोट कर सोटो साथ क्या जाएगा खाली मुठी आयता बंदे खाली मुठी जाएगा चलिए अगला क्यूशन कुनाल ने मीनल से कहा किसे कहा कुनाल ने मीनल से कहा तुमारे पती के पिता की बेटी का अकेला भाई मेरी माँ के पती है कुनाल मिनल से किस परकार समदित हुआ बताओ लेगे पुत्र पतिजा, दामाद और पती बताओ लेगे लाड़ लो भाई माचल के भी है भाई बताओ लाड़ लो जल्दी बताओ लेगे लाड़ लो अगर कोई दारू पीता तो उसका सेलेक्शन हो सकता है बिल्कुल हो सकता है भाई किसने का दारू पीने वाला का सेलेक्शन नहीं हो सकता है बिल्कुल हो सकता है अगर आप तयार इच्छी कर रहे हो तो बताओ बेटा जल्दी जाए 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 पति इसका पती के पिता की बेटी याई इसकी क्या उगए ननद की बेटी का अकेला भाई या इस मिनल का पती पती अकेला भाई मेरी मा है मा के पति है तो कुनार मिनल किस वकार नित है? पुत्र है, यहाँ पुत्र है, विदन अरन मंगलकन गन नाए गन राज परत्म निमंतरन आपको और पूरन कर जो, कहाँ बाई? एक बार और देख लो गर समद नहीं आया कुनाल ने मीनल से कहा किस से कहा मीनल से कहा कि तुमारे पती यानि इसका पती हो गया का पिता की बेटी यानि इसके पती की बहन यानि इसकी नरद का इकलो था भाई फिर यही हुआ वापस ये इसका बेटा है तो फिर इसके भाई इसका फिर ये पती है ना ये तो पती का बेटा इसका बेटा ये कि वा ना पती पती का बेटा हाँ हाँ तो इसकी माई ये होई न का बाई पती है आज़े ये बाई जल्दी से बताए दें कि इसका पेटो यो लड़ लो सू शिरी पिरिया सूरिय की और मुग करके 10 मिटर सामने चलती है और 10 मिटर दाये चलती है फिर परत्य एक बार दाये मुड़कर वो 5,15,15 मिटर करम से चलती है वो अपने आरंबिक मिंदु से कितनी दूर है बताओ देगे पताओ नहीं आट लो इसकाल से安सर देखाना मनने के बहुत ही तगड़ी तैयारी है हाँ जी भी काश गोता आजी बिलकुल सही अंसर था आपका बिलकुल सलेह जल्दी जे अंसर दीजे भई इसकान से बहुत ही तगड़ी तो यहारी है भई बताओ वाई कि अधाएगा देखो कितना रहा है बाई देख न फिरिया सूर्य की और मुख करके 10 मीटर चलती है मालो यह है फिरिया फिरिया सूर्य की और मुख करके 10 मीटर चलती है सामने चलती है इधर 10 मीटर ठीक है उधर फिर दाएं चलती है 10 मीटर फिर पड़ते एक बार दाये मुड़ कर हुआ है, यानि एक बार चली पांच, फिर दाये मुड़ कर कितनी चली, कितनी चली, पंद्रा चली गई न, पंद्रा और फिर पंद्रा, फिर पंद्रा चली गई, वो इपने प्रारेमिक बिंदु यानि प्रारेमिक बिंदु यहां से इसक ये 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 याद रखना अब क्या करना आपको कंड ग्याद करना यह आपका हो गया लंब और यह हो गया आधार तो पांच का स्क्वाएर पलना से पांच और पांच 20 का स्क्वाएर इसको रूड में डाल दो कितना हो जाएगा भाई 400 तो इसका देखो कितना हो गया 400 इसका कितना हो गया 425 इसका रूर निकालो देखें 15 20 का आँ देखो यह हो गयी दूरी कितनी हो गयी भाई इसका लंब 20 हो गया और यह हो गया 5 हाँ 5 का स्क्वाइर पलस 15 का स्क्वाइर लाड़ लो नहीं नहीं 5 का स्क्वाइर पलस 15 का स्क्वाइर नहीं होगा तो 25 25 का स्क्वाइर कितना हो गया 25 पलस 15 का 225 हो गया फिर तो देखो देखें लाड़ लोग वापस कहा पर गल्ती की है एक बार कि उसे लोगो वापस पढ़ते हैं कि सूरी पिरिया सूर्य की और मुख करके 10 मिटर सामने चलती है और 10 मिटर दाये देखो 10 मिटर ये इधर चलती है फिर 10 मिटर दाये पिरिया सूर्य की और मुख करके 10 मिटर सामने चलती है और 10 मिटर दाये चलती है फिर पर प्रते एक बार दाये मुड़ कर यानि पहली बार 5 फिर इसने चला 15 फिर 15 अरे रुको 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 बही तो ये दूरी ग्याद करनी है हमको ये 15 चली है ना तो ये पंदरा और ये पाँच ये पंदरा पलस पाँच कितना हो गया 20 हो रहा ना 20 का स्क्वाइर 400 देखते हैं लाड़ों एक बार ये क्यूशन को चेक करता हूँ मेरी चेक कि कहीं क्यूशन में कोई मिस्टेक तो नहीं है अरे सिग्रेट पीने वाला क्यों नहीं सेलेक्ट हो सकता है लाड़ो इसके ओप्शन में 20 मिटर कुछ रूड़ में दे रहा है सही आंसर है अपना यहां पर 425 है था ना 425 तो इसको ऐसे दे रहा है लाड़ों कि रूड़ में 5 दे रहा है वीस रूड 5 वीस रूड 5 लाड़ों यहां पर ओप्शन में और वो आपका अंसर हो जाएगा 20 रूड 5 है ओप्शन गलत विटा बड़ाबर करन हम ग्याद कर रहे है तो यह आएगा 20 रूड 5 अंसर यहां पर क्योंशन option गल्द दे रखा है ठीक है 20 रूट 5 आएगा बागी क्यूशन हमारा सही option में mistake दी चलिए इसका बताए देखे लाड़ो जल्दी से 20 रूट 5 बेटा अज़े भाई cigarette पिऊो कुछ भी पिऊो नोगरी लग सकते हो लेकिन पहले बाद में बतादू cigarette पिना, तंबा को खाना, जर्दा, दारू ये सब हानिकारत चीज़े बेटा cigarette की वज़े से पाइल्स हो जाती है अगर आपके एक बार पाइल्स हो गई तो गारंटी है मेरी आप जिंदगी पर तकलीब उठाओगे, पूरी जिंदगी तकलीब उठाओगे इसलिए ऐसा कोई काम नहीं करना ये चिर्फ बावले मनाने की बात होती है कई लोग तो रवो क्या नाम है भिमल खाके ये से मूँ करते हैं जैसे उन्होंने जैसे पूरी दुनिया मुँ में डाल रखी ऐसे ऐसे जैसे वो चबाती है ना भैस उगाली वैसे चबाते रहेंगे उसको फचर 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 करते रहेंगे और उन्होंने पूरी पूरी दुनिया मुँ में ले रखी है नमान की तरह सुर्ज ले लिया मुं में बहुत घल्च चीज लिया क्या आएगा इसका जे के एल एमर क्या देगा एंड या देगा हाजी हाद दूद पियो लाड़ लो इसका बताओ वर्णों का कौन सा भन देखला करने समूए स्रांकला के रिकतिक्श्तान की पूर्टि कोरेगा लाड़र यहां से λग बलग बलब सबकुस चेने हो गया है यहां से एकर आप देखोगे आपको चेने होड़ा बताओ कौन सा समूञा है इसके काम का नहीं है इसे ट्र है उकार ये भाई तुम्हारे पीने की चीज नहीं बेटा फोजी नोगरी करता ना इनको इन चीजों से दूर रहना पड़ेगा भाई ठीक है देखो क्या होगा लाड़ दो इसमें सबसे पहला हम यही रखे देखते हैं ओप्शन नमबर एक से ए रखिए A C D रखिए A C D B फिर वापस D A C B C D वापस B फिर रखिए C और फिर रखिए D अब देखे इनका कोई करम मनता है कि नहीं A C B D D A C B C D A B A C B D D A वापस करम मन रहा है लाड़ दो इनका ठीक है तो अगर करम मन रहा है तो यह आप का अंसर हो जाएगा A C D B D A C देखो क्या करम मन रहा है आपको बताता हूँ मैं देखो A C B D T A C B उल्टा करम फिर C D A B A C D B यानि एक बार A B C D और दूसरी बार D C B A अगर आप नॉर्मल वेब में पटोगे तो यह A A से लिकावा है A B C D दूसरी बार है D B C A तो रही D C B A यानि एक बार सहीर एक बार उल्टा ठीक है है हाँ जी स्थरंकला में अगली स्थरंक्या क्या होगी यहाँ पर क्या आएगा बताओ देखें यहाँ पर रहें 5.2, 4.8, 4.44, अगला क्या होगा जल्दी से बताओ बेगा लाट दो सर मेरे नाम चाय है मेरे बारे में आप क्या कहेंगे मतलब चाय का सो कैसा चाय का तो कोई जएदा नहीं है भई बताओ क्या है का जल्दी चंस दीजे लाट दो जल्दी लेखे दिखाई अपना तम सर गाणा सुना दो गाणा सुना दे के सुन दिकना दी बाद अलीर उतरा दे छेड़े जा पी वज रण में है जूंजे तो वान ने है समतला के माई रो संदेशो दीजे दुदा दाग लगाई ना कि जे मारा हंगलूवर ना रण में पीट दिखाई ना देखो इसमें क्या हुआ बेटा माईनस चार पॉइंट माईनस चार माईनस पॉइंट चार माईनस पॉइंट चार और माईनस पॉइंट चार करेंगे तो क्या जाएगा भाई तीन पॉइंट चार यह नहीं परतेक में से पॉइंट चार माईनस किया गया है बात समझ आई सबसे पहले को नांसे देता है जोथपुर से कुच्चामन शीटी का टिकेट बना ले शिद्धा कहा कहा कुच्चामन शीटी में हमारी एकेडमी लाड़ लो कुच्चामन शीटी का टिकेट बना ले और क्या रोडवे से भी आ सकता है 9588 10608 लाड़ लो जल्दी से आ जाजाए नहीं तो शीटे फूल हो जाएगी फिर एडिविशन नहीं लेंगे हम ठीक है जल्दी बताओ लेगे क्या आएगा बताओ रहे बहुत एजी क्यूसन है तो अरे बहुत एजी क्यूसन है भाई एजली बताओ देखर लाड़ दो आप मैंसे ज़्यदातर लोग फेलो चुके बाई इतना एजी क्यूसन है और आप मैंसे बिल्कुल लोग 90% फेलो चुके अरे हैदम तो दीजिए आंसर 100% दावे के साथ कि गुरुजी यही होगा 100% दावे के साथ आंसर दीजिए वाई और चलिए मैं कमेंट देखता हूँ इस पेजली कि उसने जो इसकी उसने को आल करतेगा माल लेंगे उसकी तैयारी बहुत ही ठकड़ी है देखते हैं किसमें कितना है दम सविता जी बिल्कुल सही है आपका आंसर सरीता यादव जी आहाँ आहाँ बाकी सबकी भेश पाणी के अंदर बहुत सारे लोगों की भेश पाणी में चली गई है अले आपका कमेंट दिख रहा आप आंसर लिखिए बेटा पुनम जी सही हांसर सूरज त्यागी जी गई भेश आपकी पाणी में और पूजड़ा पकल के बेटा तू भी गया है पुनम ज्यानी बिल्कुल सही है ज्यानी ज्यानी मानी सर 200% D होगा एक बंदा दवा करना है 200% D क्या आप इस बाट से एगरी करते हैं तो लिखे यस और नई तो करिए no अगर आप इस बात से एगरी है तो लिखे yes नही तो करिए no पताए क्या एगरी है एगरी वाले लिखे yes आप में ज़्यादा तर लोग no-no लिख रहें भई आ जी no-no लिख रहें इसका मतलबी आंसर गलत है अब आप बताएं क्या इस बात से आप एग रहें तो लिखें yes अठाउन से और नहीं तो लिखें no अठाउन वाले लिखें भई yes देखो पेटा क्या हुआ है इसमें से इसमें 17 माइनस इसमें से इसमें 18 माइनस इसमें से इसमें से 19 माइनस इसमें से इसमें से 20 माइनस और इसमें से इसमें से 21 माइनस जब 21 माइनस करेंगे तो क्या जाएगा अठावना जाएगा हाजी जिनों ने चाओं दिया बिलकुल सही है कि हाजी बिलकुल प्यार करेंगे दिल पे शिद्धा बार करेंगे डार्लिंग डॉंट वेरी हो जाओ ना कभी दिल से बार करेंगे बताए देगे क्या अंसर होगा जल्दी बताओ क्या होगा 56,54 और 12 56 की लार्लो चाती है अगर नहीं दिखा हो देगे आपको पताए भोज में सीना चेक क्यों किया जाता है बताओ सीना चेक क्यों किया जाता है पताए भोज में आपको एशे लार्लो ये आपके लंग्स की जाज करते हैं शीना चीये करने का basically मतलब होता है कि आपके लंग्स की जाज़ करते हैं कि आपका लंग्स ठीक है कर नहीं है क्योंकि अगर ऐसे लंग्स की जाज़ करेंगे तो बहुत समेर बहुत खणजाएगा जो इंसान maximum सास बर सकता है अपने चेश के अंदर नहीं तो उसका सीना कम से कम पार्ष से मी फूल जाएगा। अगर उसने इसा कर लिया तो इसका मतलब उसके लंग्स बिलकुल ठीक है भई। जल्दी बताओ देगे लाड़ो। जल्दी जल्दी बताओ देगे लाड़ो जल्दी जल्दी। देखो, इन दोनों का गुणा और इसको एड़ कर दीजिए भई, पंदर चोग और पाच, आठ संग, पलस तीन, कितने हो गए, बीश बंजे, और पलस बीश, एक सो बीश, तो जीजिस के एक सो बीश है, उसका बिलकुल सही है, बागी सब की बेश बानी के अंदर गई है, अक्सर सब्द और संख्या, इनके बीच में समंद बताईए, अक्सर सब्द, सलिय लाड़लों, एक मैं यहां से आपको जनल लोलेल की बात पूछता हूँ, के फाल्तू, फाल्तू, और बिना फाल्तू, इनमें अंतर क्या है, कोई है सक्सित जो बता सकता मुझे, फाल्तू और बिना फाल्तू के बीच में क्या अंतर है, बताओ देखे, यह आपके रिजनिंग आए, क्यों से नहीं बताओ देखे, सोचो एक बार अपने मन में के फाल्तू और बिना फाल्तू में क्या अंतर हो सकता, सोचो देखे, सोच के बताना, आपके ओस नहीं है, के दोनों सेम यहीं दोनों सम्मान ओप्षन भी विप्रित ओप्षन सी अलग अलग इनमें से आपको ओप्षन बढ़ना भई फाल तू और भी ना फाल तू अब तु ले बात आपकी सही है भई बोलते हैं ना यार बिन फाल तू परिशान मत कर फाल तूमें परिशान मत कर यार बताओ क्या अंतर है यह से कितने लोग हैं जो यह बोलते हैं कि कोई अंतर नहीं है तो वो लिखिये यस जो इस बात के लिए एगरी करते हैं कि दोनों के बीच में कोई अंतर नहीं है वो लिखिये यस हम बोलते हैं ना नॉर्मल यार फाल तू है क्या एक बिना फाल तू नेट खुल गया दिमाग का बताओ आपने दोनों इनाम सुनें फाल तू और बिना फाल तू दोनों के बीच में क्या अंतर है देखो लार तू फाल तू एक नकारात्मक सब्द है जब कि बिना फाल तू एक सकारात्मक सब्द है जान अगना फाल तू नकारात्मक है और बिना फाल तू कि मैं बिना फालतू नहीं काम करता इसका मतलब क्याता है कि मैं बिना फालतू मार्केट में नहीं जाता काम से जाता हूँ और मैं फालतू में मार्केट जाता हूँ हो गयना विप्रितर थे दिमाग के नेट खुल गयना लगा तिठका इसका लार्द हो जाएगा ये देखो सब्द के अंदर आ जाता अक्सर संक्या बिलकुल अलग हो गई ठीक है सालिय जी ये किसके अंदर छुपी हुई है बताओ देखे ये आ करती किसके अंदर छुपी हुई है बताओ साथ दिख रहे है साभी अरे सही से देगो भाई किसके अंदर है बताओ भाई अरे कितने लोग इसका सही आंते देखो ये वाले आकरते देखो ये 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 और ये बन गई कहा है ये एक अंदर है कहा है एक अंदर कि समझे नहीं आता किसे बात का गुरूर है बाप ओवा मैयतु करिना कपूर है जल्दी बताओ देखे इसका अरे ये गरत लिख दिया भाई कोई लाल वर्ग नहीं है कोई लाल ये भाई लाड़ दो लाल है और कोई भी लाल क्या है वर्ग नहीं है वर्ग अलग हो गया कुछ वर्ग आयत है कुछ वर्ग क्या भाई आयत है कोई आयत तिर्बुज नहीं है कोई भी आयत क्या भाई तिर्बुज तो ये आपका तिर्बुज हो गया ठीक है अब आपके सामने निस कर से कुछ तिर्वुज लाल है यह अमनी बता सकते कुछ तिर्वुज आयत नहीं है यह बात सही है कोई आयत लाल नहीं है कोई आयत लाल नहीं है यह अमनी कह सकते इसका मतलब किवल आंसर तीन दो अनुसरें करता है भाई चलिए जी इसका उताईए इस शेम ही किसे नहीं इसका उताईए भई क्या आएगा इसके लिए मातरा आपकों आपकों ने पांस सेकिन एक, दो, तीन, चार, पांस सेकिन खतम देखिए कितना आई थी किसे आहाँ गबरा गया है अरे प्लस तीन, प्लस तीन, प्लस तीन, प्लस तीन, क्या जाएगा पीस आजाएगा जी, हाँ जी पीस आजाएगा नेमलिकी सब्दों में कों सा अन्य तीन सब्दों के अंत में अंग्रेजी सब्दकोस में आता है निमलिकी सब्दों में कुन सा अन्य तीन सब्दों के अंथ में अंग्रेजी सब्टकोष में आता है बता हो दीखें अंथ में कौन सा आता है पहला नहीं दो सासे आकेडमी आना जाते हो लाडलो आ planets अर्जे में राम बाती कंपोर्टर दो सासे हूं मुझे अकेडमी आना लाड़ लो आजो अकेडमी के लिए help time नमबर दिये वे निचे description में आप आ सकते हैं बताओ भाई है बताओ लाड़ लो जल्दी देखो सबसे अंत में कौन सा आएगा यहां तक देखो O, WP सभी में सेम है उके उसके बाद में इन तीन में क्या भाई तो O पे लाता है और O पे लाता है यह अंत में तो यह सीधा है हो गया अंत में क्योंकि यह तीनों आएंगे फ़ष्ट में तो अंत में कौन सा आएगा उप्रिस ठीक है चलिए जी अगला क्यूशन परहली को अगरी इस परकार लिखा जाए तो साउंड को किस परकार लिखेंगे अरे साउंड कौन सा तो तुम विस्तर में मारते हो वो वाला साउंड नहीं है यह साउंड वो वाला नहीं है तो तुम विस्तर में मारते हो भ्रम भम भा घातक साउंड रहो तो तुमारा वाला है कई बार ऐसा दोका हो जाता है न कई बार लोगों के बीच में बेश्ती हो जाती कैसे कि तुम्हारे मन में ऐसा रहता कि मैं धिरे से साउंड मार दूंगा ऐसे अलकी से वाज में ठस लेकिन होता ये कि अचानक वो धमागा हो जाता भ्रम अरे यार गलती कर बेटे लोगों के बीच में कई बार होता ऐसा महलो पेट खराब है आपकार कहीं चार पांस दोस्तों के बीच में बेटे हो आस सोचते हो अलके से तोड़ा सा ठेट डिया होका है कि इस पास कर दूँ अब आप अलके से वे हो लेकिन उसको पूरा रस्ता मिल गया है रो भ्रम करके धमागे के साथ बाहर निकल गया वही और कहीं लोग लटके तो ऐसे होते हैं जैसे वह में आप है उनको पता है धमागा में ने किया है कि अला का तेरा धमागा मेरा कुछ लोग इतने धीट होते हैं लड़कियो का कार संब के सार लड़के तो बेसर में होते हैं पूरा ऐसे तेड़ा हो के दमागे करते हैं द्रम धुम्दा है ना लड़के पूरे पेसर में होते हैं लेकिन कई कई ऐसे लोग होते हैं वो ऐसे करते हैं क्या करते हैं धमागा करके और चेरे से ऐसे क्विशन क्या हुआ तो दिरे चे ठुछ आवाज करके अब सब को पता चार है इस रूम में किसी एक ने वातावन गरम किया है उन्हें दूसरे की तरफ देखते हैं तो जो धमागा किया है न वो एसे बोलेगा क्या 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 हुआ हुआ बदू नहीं है तेरे को और हुआ यार बदू आ रही है इ पता तुने किया और दमागा यह कहा हुआ तेरे दोस्ता उनको पता है तेरा एक अंड है वो जो चड्या धमागा कर देता न वो बिल्कुल नहीं रता धमागा करके इसे रहे प्राकर्तिक चीज है भाई पेट खराब है उसे फुल कॉन्पिदेंस में होते हैं गल्तिकर के प्राकर्तिक चीज है भाई हो गया तो हो गया देखो वेटो क्या किया हुआ है इसमें प्लस वन किया हुआ है प्लस वन है नहीं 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 प्लस वन प्लस टू प्लस वन प्लस टू प्लस टू प्लस टू प्लस टू तो इसी प्रकार इसका करना पड़े प्लस वन गाज़ाएगा और प्लस वन गाज़ाएगी ओर पी फॉलेस टू याएगा डवलू प्लस वन और प्लस टू कहीं है क्या पी डवलू आप आपका अंसर हो जाएगा बहुत वाज़ी चले अगला एडिशन को अगर इस परकार लिख दिया जाए है तो उसी कूट बासा में मेडिकल को बास्ना में फरकान और दिया जाए है तो भीलो को अगर में कुट पुटारा है तो झालного ए देख दान्सों तोम दोके इन्याए है तो दो थासा हो जडिशन से जाए है कि दो जाए है थान्स का रेंधरा थाना को अधैनites झाल झाल तो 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 यह अगा जा जाए तो जाने दूनिया तो जिसने अभी तेक लाइक नहीं टो का मा का दूद्ध प्याता ठोके वहादा लाइक ठोके वहाद गहाद देगा आज लाइक देटेक किसमे कितना दूब है ठोके वहाद देगे लाइक ठोके वहाद लाइक लाइक अभी तो देगे कितना बना दोन है तूब लाड़ ले तो आंसर इसका दो हो जाएगा ओओओ टेलर सूट इसी परकार आपको दूसरा चुनना है तो इसकी में एजेंट अरे वो इसकी में एजेंट की तो बात ही छोड़ो इस इसकी में लेके आएंगे पुछो मत है संपादक हस्तलिपी संसोदन लेखा के उलेग राई लाड़ लो टेलर सूट इसकी में एजेंट देखें नहीं में एजेंट आता है कि आप ऐसा करिए कि पंच-पंच-जार रुपे जमक रहे हैं आप चार को जोड़िए वो चार और चार को जोड़ेंगे पЬर आप और चार को जोड़ेंगे ए एक दिन एशे शफने दिखाएंगे कि आप एक दिन diamond बन जाएंगे फिर एक दिन आप गोल्ड बन जाएंगे लो में यसे हो जाएगा और दो दिन जब वो इस इसकी में दोड़े का तो गाहं में रहेगा वो सोचे का इन गावड़ों को पता नहीं तीन साल बाद में मैं क्रोड़ पती रहूंगा फिर दो चार दिन बाद में उसकी आंके खुलती है कि रोल ले कोई जूड़ी नहीं रहा है अपने क्या करेगा साला जूड़ जाएगा कि देखिए आपके नीचे चार जोड़ने फिर आपको कुछ नहीं करना वो चार अपने नीचे आप अपने नीचे चार जोड़िए यह आपकी टीम है तीन फिर यह तिन-तिन को जोड़ेंगे नीचे से फिर वो तिन-तिन को जोड़ेंगे से अब आपके नीचे कितने होगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और 3 ये, अब आपके नीचे 12, सोचे फिर ये 3 तिन को जोडेंगे, ओ, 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 हो, फिर आप डाइमेंड बन जाएंगे, फिर आप गोल्ड बन जाएंगे, और फिर आप ये बन जाएंगे, अब आप एक बार याँ होगी श्यांदार कोई इसी लाइप नहीं चाहता आपका इंसोरेंज आपका ये आपका वह है कि अब सब कुछ छोड़ दोगे कि बास बन गए क्रोड़ पते मतलब इतना मोटिवेट एक इसकी मोर बताएंगे आपको कि देखो लोग आपके बारे में इसे सब्चेंगे ये पागल है अब लोग तो सही सोत रहें कि तुप पागल है गरल से करे जुड़ गया लेकिन तुमको पहले से बता देंगे कि लोग तुम्हार को पागल से राइस बंदू को भी तो लोग पागल बोलते थे लेकिन उन्होंने कुछ करके दिखा ये देखिए समीर सर ये देखिए सोनु सर ये डाइमंड है ये सी यो है और ये सूट बूट लगा के ऐसे टाइबेल्ट में पूर आएंगे पिर तुम क्या करोगे दो दिन बाद मे ऐसे का कहा टाइमंड है, कहीं नहीं चुट रहाा, जोए लिवज कुछ नहीं है ये चूतिया मनाने की सभड़ी खीं है अशे आणकूर फायदा क्या चुटनहें go bhai क्या फायदा है नेटवर मारकेटिंग हाँ इसमे बोलेंगे ये नेटवर मारकेटिंग है भाई अच्छा बतो बढ़े आंसर बतो ले किया एका अंसर बतो लाट लो क्या होगा अंसर अब आंसर दीजेए वापस दौरफा आज़र अवे एजेंट के चकर में आके थे कि देखो लाड़ो तेलर ज़स्जिस्ट परकार से शूट सिलता है क्या शूट शूट मॉर भारत मॉर क्या है भारत का राइश्टिपस्टू नहीं है अरे मौर राज्टिय पसू है क्या बुलो लाड़ो मौर भारत का राज्टिय पक्षी है उसी प्रकार भालू किस देश का राज्टिय पसू या पक्षी है हमारी एकेडमे लाड़ो कुछावन शीति राश्तान में कुछावन शीति कि बताओ जल्दी से किस किस को आता है वहाई आश पेलिया कंगरू आपको बता है अमेरिका रूस और इंगलेंड है किसी को बता है कोई माई का लाल तो सैयार से बता सकता है इसका है अरे क्या हैं चाहिए बताओ भाई जल्दी से बताओ लाट लो फूर माई का लाल है तो इसका सयान से दे सकता जल्दी बता भई आजा देखे मैदान में देखो जिस परकार मोर भारत का राश्टी ये पक्सी है उसी परकार भालू रूस का राश्टी ये जानवर है भई क्या है राश्तिय जानवर समझें बावली तरेड अगला लीजिये भई जो समंद इन दोनों के बीच में है वो ही समंद निमे से किन के बीच में बताओ भई जल्दी से बताओ दिये गए परसन में चार समंदी सब्दों का युकम दिया गए दिये गए विकलों सब्दों को चुनिए तो परसन के समान है इस परकार से कौन सा बताओ देगे बताओ देगे लाड़ लो सर में सिरी राम कंपोर्टर फीच कितनी है पिलीज बताओ लाड़ लो अरे फीच के लिए आप हमारे यलप लाइन नमर पे कोल कर लें लाड़ लो सारी जानकारी आपको दे दी जाएगी सही बात है सही बात है बदाओ देगे लाड़ लो हाँ समानारती सब्द देगो लाड़ लो डिविजन और सेक्षन इसको टादो डिविजन और सेक्षन समानारती सब्द है उसी परकार लाइर और टायर क्या है समानारती सब्द याड जैसे इंच के लिए याड जैसे इंच के लिए वे सही क्वाड इसके काम आता है गेलन के लिए तोला के लिए दूद के लिए और तरल के लिए बताओ दे के साइंस वालों साइंस में दे सर जी मैं कुचामिन सिटी से हूँ अच्छा जी सर जी आज किया केर्मी जोईन कर सकते है क्या हाँ जी कर सकते है आज हो भई कोई माई का लाल है जिसने अभी तक लाइक नहीं किया भई पता हो देखे लाट लो जल्दी बहुत तेज बुकार है इसमें बेटा मैं किया कर सकता हूँ बहुत तेज बुकार है सर जी को तो खुद को तेज बुकार है चार दिन हो गए इसमें मैं क्या help कर सकता हूँ बेटा डोक्टर को दिखाए यह इलाज करवाई जल्दी से जल्दी देखो जो yard होता है न वो inch से बड़ा होता है एक yard बराबर क्या होता है 37 inch होता है कितना inch होता है एक yard बराबर 34 inch होता है तो लाड़ दो उसी परकार कवार्ट यह कवार्ट होता है वो छदांक से बड़ा होता है ठीक है ना आपने की काई होती है बताए भाई इनमें से अलग कौन से है नियागरा वोलगा अमेजर और कांगो इनमें से अलग बताओ देखे भाई मेरे रांगो सर्जी यूपी से कितनी फीज पड़ गई यूपी मतलब यूपी पुलिस की सर्जी अकेडमी में फीज क्या लाड़ दो बता रखिए आपको हेल्प लाइन नमबर दे रहा है उसमें कौल कर लिजे हेल्प लाइन नमबर है 958888 10608 यह हमारी अकेडमी का हेल्प लाइन नमबर है आप इस पर पूरी जानका रिपास सकते हैं लाड़ लो जल्दी से बताईए जल्दी बताईए लाड़ लो कोई कुछ नहीं बोलेगा अगर किशी को बता है माई का लाल कोई तयारी करता है जीके की तो उसको पताऊगा उसके लावा किशी को नहीं पता है बताऊ देगा कोन आज है आज इस काल से बता दो और नगज़ एक हजार रुपे का नगज़ नाम एक हजार रुपे नगद इनाम तुम भी बता दो लेकिन गलत बताने वाले के सो रुपे डंड के है भाई अगर सही नाम बताएगा एक हजार नगद पुरुषकार गलत बताने पर सो रुपे डंड है कोई माई का लाल बताओ लेके अब मैं आपके आंजर बढ़ रहा हूँ देखता हूँ मेरे पास कितने रुपे आते हैं आपके कितने जाते हैं चलिए भाई कांगो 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 अमेजन कांगो अमेजन बोलगा ओहो मेरे पास तो बहुत रुपे आगे भाई है कोई सही बताने वाला कोई है जो एक हजार रुपे नाम में पाने वाला आज एक हजार रुपे का नगत पुरुषकार बताएं देखें आंसर सो परसेंट सही दावा के साथ करिए कि गुर्जी सो परसेंट सही चलिए आपके ये सनों से इसके आन से निकालते हैं है कोई दावा करता है अंतिम तस शेकिन आपके पास में दस नो आठ शाट शेंग तीन शे पांच चार तीन दो एक डीजे वाले बावु मेरा गारणा बजा दे अब देखो पूलगा अमेजन और कंगो सुन लेना एक अजार रुपे लेने वालो ये तीनों की तीनों क्या है नदिया नदिया किनारे मेरो गावरे सावरिया लाल और ये है जरना क्या है जरना तो अलग को रो गया नियागरा इमानदारी से बताओ किसका सही है मेरे पास तो रुपे रुपे आगे हैं बहुत सारे सो सो रुपे किए एक हजार बचो की रुपे आगे मेरे पास में एक हजार इंटू सो इतने हो गए रहे एक लाक इन्हें में जो बताओ अलग कौन सा है बताओ लिए कि अलग कौन सा है सर मेरा सही ता हाहा सर में इंदोर से हो अच्छा मुस्कराई आप इंदोर से हैं तो भाई इंदोर मेरा सुस्वाल है आप तो सुस्वाल से है सर जिनको बुखा रहा है उन्हें अंजीर मुका खुबकला का पईयो कराईए तीन से चार बुका ठीक हो जाएगा है अक्सर वो लोग खामोस देते हैं जमाने में जिनके उनर बोलते है बताओ बाई इसका जो आंसर दे देगा ना मैं मान जाओंगा उसको कशम से बोल रहा हूँ बिल्कुल नगत पुरुषकार अगर लोग जी के साथ देगा तो एक हज़ार रुपे तुरंट फॉन पे में डाल दूँगा इसका अगर कोई आंसर देगा एक हज़ार रुपे का नगत पुरुषकार फॉन में डाल दूँगा है कोई है कोई माई का लाल जो इसका सही आंसर देने की हिम्मट ठानता है मैं उसका कमेंट पिन कर दूँगा हाँ जी लेकिन विट लोजिक ये लोजिक नहीं है 37 दूना बेतर वाला ठीक है ये कोई लोजिक नहीं है 37 दूना बेतर वाला द्यान रखना अगर आप यह लोजिक लगा रहे तो मैं चेंज भी कर दूगा चलो यहाँ पर इसको मिठा लीजिए इसको चेंज कर देता हूँ अगर आप यह लोजिक लगा रहे हो तो पहले आप यह लोजिक यह शितेशी कर देता हूँ यहां पर अब आप लिखिए बारा चुबीश आप बताईए है कोई माय का लाई तो इसका आप से बता सकता है इसका बताओ एक हजार रुपे नगर फॉन फे में किया जाएगा देवी और सजनों दिल थाम ये कि परिंदों को मंजिल मिलेगी यकिनल उनके फेले में पर बोलते है अपसर वो लोग खामोस एते हैं जमाने में जिनके उनर बोलते हैं लाड़ लो कि दुन्द काह तक पाला जाए युद काह तक टाला जाए राणा के होतनों मंसद फेक जहां तक पाला जाए बताओ दें कि आंसर क्या होगा इसका लोजिक है इमान दारी जिए बताना अब मैं आपको इसका लोजिक बता रहा हूँ अपनी इमान दारी दिखाना पहले दो तो कितने मा के लाल है जो भी तक लाइक नहीं किये अगर मा का दूद पिया है तो लाइक करके बताओ फिर देखता हूँ देखे कितने मा के लाल रन भूमी में युद्धो उससे पहले मनो भूमी में खेला जाता है मेरे बच्चे देखो मेरे बच्चे मनो भूमी जो मैं लोजिक बताता हूँ आपका यहां से फोस उड़ा देगा इसक्रू हिला देगा देख लेना नीन उड़ा देगा आपकी रातों की देखो मेटा इन दोनों का योग करो कितना हो जाएगा और इन दोनों का योग बात समद आई कुछे अने समद आई इन दोनों का योग और इन दोनों का योग इन दोनों का योग इन दोनों का योग बात समझ भी आई इन दोनों का योग और इन दोनों का योग भी कोल सा अलग हो गया लेकिन एमान दारे जब तो क्या आपके दिमाग में ये लोजिक आया था कि आपके दिमाग में लोजिक आया था यह सोर नो बताओ वह इमान राड़ी छे फोजी आदमियों जूर बता बोलना यह सोर नो फोजी हो या नहीं हो भावी फोजी तो पक्के हो यह दिमाग आया था जल्दी बताओ लाड़ लो जल्दी छे जल्दी बताओ देखें लाट लू क्या हो गया रोगा जल्दी बताओ देखें क्या आपने दिमाग आया था इमान तरी से बताना नहीं आया था ना हाँ नो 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 चलिए इसका बताईन में से अलग कुन सा है जल्दी बताओ देखें लाट लो धे लिए ने में से अलग कुन सा है जल्दी जल्दी और जिसने अभी तक लाइक नहीं ठोका ठोक हो देगे नहीं बताया बोल राजार उपए लेना या बोला अभी है अर्जी ये सबसे लाज में ये दिमाग लाज आए तेरे में हाँ हाँ एसे तुक्के माला होगा यहाँ लोजिक नहीं पना आंसर सही था बेटा लोजिक के साथ आंसर सही और अची इसका बतूpowered कोन सार भई बतो जल दिशे लटRockvak, दिशनक कोन साथ है इंदोर में नहीं बेटा हमारी अकेडमी कुछामन सीटी में है भई बताओ भाई अरे हमारी Academy लाट लो कुछामन City में इंदोर में नहीं है कुछामन City राजस्तान में कहा पर है? राजस्तान तो राजस्तान में कहा पर है? जेफपूर के पास में भाई ठीक है? द्यान रखना चलिये रेखिए लाड़ लो इसमें अलग हो जाएगा ये क्यो पलस वन पलस एट कितना हो रहा देखो पलस वन पलस एट पलस वन इसमें हो रहा पलस वन पलस एट पलस वन क्यारा पैस कितने प्रता उननीच प्रता येट होगा ना हाँ बाकी सब में प्लस वन प्लस नाइन है प्लस वन प्लस नाइन है भाई जा रखना तो अलग कौन सा हो जाएगा यह हो जाएगा समझे बाद समझाई सरह एकजार रुपे भाई यहां वाले मांग रहें तुक्के के नहीं मिलते एकजार रुपे मेहनत के लो चलो बताओ देखे पोस्ट चेंच नहीं कर रहते हैं लाड़ लो अगर एक बार आपने फॉर्म द्यार रखना हाँ अब किसी से एक क्यूसर मत पूँद ना इसको इसमें डाल दें यह किसी से मत पूँद ना कि एससे जीड़ी में आपने जो पोस्ट भरी है उसको आप चेंच कर सकते होगा नहीं मैं आपको बताओ आप चेंच नहीं कर सकते हैं कभी भी उस पोस्ट को जो आपने फिल अप कर दी है फोरम बढ़ते समय दूसरा आप डिश्टिक चेंच कर सकते होगा नहीं नहीं कर सकते हो एक बाद ध्यानक ना वो सारे बच्चे गलती कर रहे हैं अभी भी ध्यानक ना एक विशेश रूफ से ध्यान सबसे खास बात एकजाम देने जाओ जब एकजाम होल में तो आपसे एक सिगनेचर लिया जाएगा वो सिगनेचर वही करना जो आपने फोरम बढ़ते समय किया है इसका फाइदा है नुक्सान आपको अन्त समय जब मेरिट आएगी तब पता तलेगा समझ में आई बात जब आप एकजाम होल में एकजाम देने जाओगे तो आपने एक आपसे सिगनेचर कराई जाएगा तो वही सिगनेचर करे जो आपने फोरम बढ़ते समय किया है ठीक है दूसरी बात एकजाम होल में जैसे आप अंदर बेठो याद रहना जिस कंप्यूटर पे आप बेठों उसके इस साइड में आपके एक फोटू दिखेगी उसके बाद में आपके कंप्यूटर का माउस जी एक हंड्रेट परसेंट करना है कि वो सही से काम कर रहा है अगर नहीं कर रहा है तो उसको ठीक करा लेना है बाद समझ आई अरे समझ में आई बाद है अब ये ठीक है और सिगनेचर सेम कर दिये फिंगर प्रिंट का ध्यान एक ना जिनके फिंगर प्रिंट नहीं आते हैं कई बार रासन की दुकान पे तो फिटेगरी के पाहने से दो-चेर बार आत दो लीजिए लाड़ लो आपके आतों में जो नमी है उसको फिटेगरी सोक लेगी या फिटेगरी आत में से घुमाईए जनके आत में प्रसिन आता है वो भी कर सकता है ये काम ठीक है फोरम में सेलेट आपने नहीं किया लेकिन इमित्रवाले ने जरूर किया कोई न कोई पोश्ट सेलेट तो जो फोरम में पोश्ट बढ़ दी गई है वो चेर्णस नहीं होगी इस बात का पूरा ध lifelong रखे अब आगे को भी भी चेर्णस नहीं होगी आपने जो डिश्टिक, जो OBC, जो SC, ST, 10th Class के मारक सीट के जो नंबर, वंबर जो भी भरती हैं, वो चेंज नहीं होंगे, अगर उनमें कोई भी गलती पाए गई तो आपका फोरम क्या कर दिया जाएगा? क्या कर दिया जाएगा? रिजेक्ट कर दिया जाएगा? मालों कि आप OBC शेर, आपने अगर SC भर दिया आया, तो आपका फोरम रिजेक्ट हो जाएगा, SC चाहा है कि आप तयारी ना करें फिर, किसी और एक्जाम की कर ले, ठीक है? SC GD में बहुत सकता है, जलती है, ध्यान रखना फोरम के वामले में भी भी बहुत सारों की रिजेक्ट हो गए है, हाँ, सबसे खतरना चीज, सर्मेरिट कितनी जाएगी? मेरिट कितनी जाएगी? हमारे राजे से कितनी जाएगी? मेरिट की तुल्ण बताता हून मेरिट कितनी जाएगी? उसी राजे की मेरिट बताता हून मेरिट रैजस्तान, ऊपी, उड़िशा, Sn. यूपी उडिशा भीहार महाराश वेस्ट बंगाल यूपी तिरुपुरा उडिशा राजस्तान MP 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 राजस्तान UP MP जली जली बताओ तो यूपी उत्तर प्रदेश भाई उत्तर प्रदेश की राज़दा ने कहा है लखनौ मुश्कराई आप लखनौ में यहां के मुख्यमंतरी कौन है योगी अधितिनाथ ठीक है अब UP की मेरिट के अगर आप बात करेंगे तो मैं आपको बता हूँ 2015 वाली जो वेकेंशी में लगा था जिसमें उसके बाद में एक वेकेंशी 2018 में हुई थी ठीक है यह दोनों वेकेंशी हुई थी देखो इस वेकेंशी में दो गंटे मिलते थे पेपर ओप लाइन था ठीक है बाद समझ में आई कितना समय मिलता था दो गंटे 2018 वाली वेकेंशी में समय कितना कर दिया गया 90 मिनिट क्या किया गया 30 मिनिट कम और पेपर को क्या कर दिया था ओनलाइन कर दिया था अब आप 2015 की मेरिट के आकड़े इनके आकडो में आपको बहुत बदा अंतर नजर नहीं आएगा। बहुत बदा नजर नहीं आएगा। अन। चाहिए यूपी की 2015 की मेंट देखो 2000 चाहिए की पलस दो तीन नमबर,पलस बहे हैं। कितने नमबर दो से तीन नमबर पलस बहे हरे केटेगरी में। इससे ठीक है, उ इसमें क्या था? नॉर्मलाइजेशन से नंबर बढ़ने थे बहुत सारे लोग होगी, तो जो मेरिट गई थी वो नॉर्मलाइजेशन के नंबर बढ़ने के बाद की मेरिट के घा झा रखना, ठीक है? अब आप 2021 वाली के अगर बात करोगे तो इसमें क्या है समय आपका 90 मिनिटर लेकिन एक नई बात क्या जोड़ दी है एक बटा चार की माइनस मार्किंग चाथ ही एक सबसे बड़ी तुलना की बात है कि 2015 वाली वेकेंसी और 2018 वाली वेकेंसी दोनों में ही 50,000 प्लस शीटे थी ठीक है? शीटे कितनी थी? 50,000 प्लस लेकिन जो 2021 वाली जो अभी आपकी वेकेंसी है इसमें शीटों की संक्या कितनी है भाई? 25,000 तो अब अगर आप मेरे से पूछोगे कि गुर्दी सही सही बता दो अमारी मेरिट क्या रहेगी? तो मैं आपको बता दूँ आपकी तैयारी यह 100% लाइन याद रख लेना 2018 की मेरिट को देख लेना उससे आपके नंबर ज्यादा होने चाहिए क्या होने चाहिए? ज्यादा होने चाहिए तब आपका नंबर पड़ेगा नहीं तो क्योंकि यूपी में राजस्तान, हर्याडा, मद्यप्रदेश, दिल्ली, माराष्ट्र यहाँ पर बहुत ही ज्यादा लोग फोस से प्यार करते हैं तो मेरिट का अकड़ा यहाँ स्वाल ही पेदा नहीं होता कि पिसली मेर्ट से नीचे रे जाए क्योंकि नॉर्मलाइजसन इस बार भी होगा एक बता चार की मारर्किंग से transmis ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा वाई बहुत बड़ा फरक नहीं पड़ेगा पेखने भी पढ़ने वालों का नंबर आता था पढ़ने वाले तो अब भी माईनस मारकी나 का ध्यान रखेंगे स्मझाही बात? अब इसका आंसर देखू माग का दूद प्याता पर जे लाइक करके दिखाओ तेक तेक किस किसने माग का दूद प्या है अगर मा का दूद पिया है तो लाइक हो गया बताओ फिर मैं राजस्तान की मेट बताता हूँ नो इनका योग करोगे इनका योग करोगे तो इनका योग करोगे तो दस और इनका योग करोगे तो अलग कौन सा हो गया भाई यह अलग हो गया यहीं इनके चारो पतों का योग करोगे तो क्या आएगा बेटा जब कि आना कितना है नो आना है आजी एक लड़की की तस्वीर को देखते वे मुकेश ने कहा यह लड़की मेरी मा के ससुर यहीं मेरे दादा के अकेले पोते की बेटी है इने केला पोता मेरी बेटी है तस्वीर में लड़की मुकेश से किसे समझ दीता भाई बेटी लाहें बोलते बोलते के लिए रहो गया बेटी बेटी के बाप कुछ तो सरम कर अरे यह तो बहुत एजी कि उसने इसका बताओ भाई अगला पत जल्दी बताओ भाई इसका बताओ लाड़ लो राज़स्थान की मेरिट का बताओ लाड़ ले राज़स्थान की मेरिट है मैं बता दिया चाहे राज़स्थान हो राज़स्थान के अगर आप मेरिट की बात करोगे तो मैं बतादू राज़स्थान में EWS, OBC और General और SC इनकी मेरिट में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं होता है कि ST के टेगरी की मेरिट लो जाती है थोड़ी बहुत बाकि इसकी मेरिट तो कोई फरक नहीं पड़ेगा और अगर आप बात करों कि राजस्तान में तो मैं बता हूँ 2015 वाली हमारी 78 नमबर पे गई थी इस बार वहियंसी के आज पास नमबर आया है और अगली बार यह नहीं दो जार इकीस वाली के लिए भी आपको कम से कम 80 पलस स्कोर मान के चलना वही ठीक है कितना मान के चलना है 80 पलस स्कोर करना आपको लेकिन ध्यान रखना इस बार एक माइनस मारकिंगे एक बटा च्यार की तो अगर आपका स्कोर अगर सही आंसर दे रहे और 75 के आसपास रहे राजस्तान वालों सुन लो 75 के आसपास तुमारे सही आंसर आ रहे हैं तो फिर तुक्ये मत मारना तुक्य सब को मारना लेकिन कब औरकेशे मारना ध्यान रखना इसका अंसरा जाएगा 101 क्यों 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 कि पलस 3, 5, 7 इन सब में एक विश्म संग्या पलस हो रही है 3, 5, 7, 9 11, 13 15, 17 19 पलस होगा तो 101 ठीक है तुक्य मारने की भी एक स्कीम होती है तो मैं आपको कर बताओंगा क्यों सब मार के दिए कर बताओं अजय या बताओ तुक्य मारने की स्कीम कि तुक्य कब और केशे मारते हैं शही तुक्य बताओ क्या आएगा जल्द बताओ बहुत एजी क्यों सेन है बाई क्या आएगा पलस एक दो तीन चार पांच साथ आर नो दस तो क्या जाएगा गुंतिस आजएगा जी ये बताओ बाई एक बात और हाँ जिसने अभी तरह कमांडो केडमी का एप्लिकेशन डाउनलोड नहीं किया है पले स्टोर पे जाएगे दाउनलोड कर लिजे लाड़ लो कमांडो केडमी का एप्लिकेशन SSGD की शंपून टेर स्रीज मातर 50 रुपे में की गई है आप जाके और टेस्ट देके देख सकते हैं आपके कितने नंबर आते हैं भई ठीक है मैं अभी एक लिंक प्रोवाइड करा रहा हूँ बेटा आपको जितने भी नहीं लोग है चैनल पर ध्यान रखना जूट जाएए क्योंकि आपको टोटल पेपर जैसे ही पेपर होगा उसका फूल डिस्क्रिप्शन यहां पर मिल जाएगा जितने जो भी पेपर होगा उसके बारे में संपूर्ण जानगारी आपको यहां मिल जाएगी बेटा देखे मैं आपके सामने एक लिंक दे रहा हूँ बेटा इस लिंक पे क्लिक करके आप SSGD में आपके सामने कैसे पेपर होगा आपने मोबाइल से देख सकते हो और कंप्यूटर से भी जाके देख के सकते हो बैए एक लिंक दे दिया मैंने उपर एक साइड का वहाँ पर जाके आप देख सकते हो लेकिन भी देख लेना पहले बताओ क्या एका अंसर बताओ बजहा बताओ क्या एका अंसर जल्दी जल्दी बताओ लाट तो क्या ऐगा अंसर ज्यादा समय मत लगो भई कितने आएगा अरे बहुत इजी क्युसन है भई अरे हैदम तो बताओ बहुत ही इजी क्युसन है बेहद इजी क्युसन नहीं साही या तब विराड़ दर के लाड़ ली बिल्कुल सही बताओ देके लाड़ लो जल्दी से क्या आएगा अंसर अरे दिखाओ अपना धमखम यार कौन माग का दूद पिया तो लाइक करके बताओ देगे अरे इन दोनों को जोड़ो क्या जाएगा 11 इन दोनों को जोड़ेंगे तो 18 इन दोनों को जोड़ेंगे तो 30 यानि क्या क्या है इन दोनों को जोड़ेंगे तो 30 इन दोनों को जोड़ेंगे तो 46 इन दोनों को जोड़ेंगे तो 73 इन दोनों को जोड़ेंगे तो 123 और इन दोनों को जो टेलीग्राम चेले नाड़ लो किस नाम से हैे? कमांड συक्ड मी के नाम से जूट जाए है जैसे SSAGD का फेपर होगा टेलीग्राम ग्रूप में डाल दिये जाएगा हर एक सिर्ट का तो आप टेलीग्राम ग्रूप से जूट जाए है कमांडर अकेडमी के नाम से टेलिग्राम पर और जो मैंने उपर लिंक दिया है न अब जैसे एक लास खत्म हो उस लिंक पर किलिक करना और ऐसे जिदिगा मॉक टेस्ट दे लिया ना सो क्यूशन का बिल्कुल फ्री और वो भी वेशे जैसे आपका एक्जाम में होगा कमांच का अंतर च्छा का उनका पच्चीस हाँ जी बिल्कुल सही कहाँ जी बिल्कुल प्यार करें जीदा दिल पैवार करें गे प्जार्लिंग डॉंट यह तो दिखी नहीं रहा भई स्टूल अध्यापक फंशर दें स्टूल अध्यापक और फंशर इनके बीच में समंद कोन सी आकरती दर्शाती है मेरे लाड़ लो जल्दी जबताओ हाँ Academy लाड़ दो हमारी है कुचामन सिटी में कुचामन सिटी राजस्तान में ठीक है K-U-C-H-A M-A-N कुचामन C-I-C-Y कुचामन सिटी में लाड़ लो Academy में पंदरा 11 से नए बेच श्टार्ट हो रहे है राजस्तान पुलीश आर्मी SSE GD दिल्ली पुलीश आर्पेव कोंस्टेबल SSB हेड कोंस्टेबल के पंदरा 11 से Academy के हेलप लाइन नमबर है 95888 10608 दूतरा नमबर है 95 2106 1100 बास हमजाई है आजी क्या होगा आर्प बिल्कुल सही पंदरा जाता है स्टूल ओर ज्यापक बिल्कुल अलग होगी या बिल्कुल सही बात है जी आपकी यहां करती इन में से किसके अनदर सुपी हुई है बताओ यहां करती आंखों का केला लाड़ो कि ने ना तू ही बुरा तुझसे बुरा ना कोई खुद ही दिल का रोग लगा एर खुद ही बेटा रोग बताओ रहे कोई तो आंसर बताओ लाड़ जलो जल्दी बताओ मेरे लाड़ जल्दी जल्दी दूसरा बिल्कुल सही आंसरा हाँ जी बिल्कुल सही आपने बताया है उत्ते में नहीं बन रहा ना ये दे को ये ऐसे करके ऐसे करके ऐसे अरे इसमें दे के ऐसे है फिर चाहरा इसमें सीधा है ठीक है कुछ लाल पी ले कितने लाल पी ले कर लिए कितनी बार कराएगा भई बताओ लो इसका नो तेरा बाइस अर्तिस तरेशट नो तेरा बाइस अर्तिस और तरेशट बताओ भई जल्दी से बताओ लाड लो सरी माचल परदेश का एडमिट काड आगे क्या एडमिट काड एगजाम से चार दिन पहले आएगा मतलब आज कितने तारीक बारा तो 16 वारों के आज एडमिट काड आते हैंगे ये कल उसका नमंदीप आया कि एडमिट काड अभी एक बच्चे हमा है आगे बता भाई जल्दी बता आरे लेड़़ो क्या है कि क्या एगा जेल्दी बतां अज़कर जल्दी निवगए व्मतार रहे और बएस शर्म हो जल्दी जल्दी बतां और अपनी मा का दूद्ध पिया तो लाइक करके दिखाP यה लाएक अभी तरहाँ से पार होने चाहिए अगर मा का दूद प्या था तार से पार करके दिखा देगे अभी मुझे पता दो सो से डाइसो बच्चे से जिन्हों ने अभी तक लाइक नहीं किया भाई क्यों क्यों कि ये दो सो डाइसो वो है महिला परदान पुरू सही इनको अगर कोई महिला बोलते ना प्यार से कर देजिए ना लाइक बेबी लाइक कर देजिए ना एक मेडम जी बोलते ना ओ बेबी तब तो यह से उच्छल कूद मचा के लीजिए मेडम लाइक लीजिए मेडम लाइक यू आर लुकिंग सो गुड रेंड येर वो महिला परदान फुरुष देखो इसका क्या अंसर आएगा हाँ नहीं नहीं यह अकीकत बात है कई लोगों को इसा होता है अब मेरे जैसा मुझ टंडा दिख रहा है यह डाड़ी डाड़ी बड़ा रखिये यह मुझ से क्या लाइक करना इस तांड़ आदमी को है और वो भी यहाँ पर मेडम जी होते तो हो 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 लाइक ही बहुत सारे हो जाती कई तो बोलते मेडम जी मैं उल्टा लटा के लाइक कर रहा हूँ आपको मैं नेट्रुक नहीं है के खेत के उपर चड़ रखा हूँ टीब्य के उपर से लाइक ठोक रहा हूँ जान दे देंगे मेडम जी लाइक के लिए चाहिए नेट्रुक रहे ना रहे हम नेट्रुक में जाके लाइक कर देंगे देखो बेटा क्या हो जाएगा इसमें 4 पलस हुआ है इसमें 9 पलस हुआ है इसमें 16 पलस हुआ है इसमें 25 पलस यानि 2 का वर्ग 3 का वर्ग 4 का वर्ग 5 का वर्ग 6 का वर्ग इसमें पलस होगा 36 तो कितना हो जाएगा 99 जिसका 99 है उसका बिल्कुल सही यानि 2 का वर्ग पलस 3 का वर्ग पलस 4 का वर्ग पलस 5 का वर्ग प्लस ऐसे करके करमें चल रहा है तरह मुस्तंड नहीं है अरे मुस्तंड यह मुझे पता है इसलिए तो लाइक नहीं ठोकते तुम सब्द एड्मिनिस्ट्रेशन में पढ़ते हैं कि एक बार परियोग करते हुए कौन सा सब्द नहीं बनाया जा सकता बताओ भाई इनम कि अघंग कि तने एक देश बाटा है इसलिम्स्ता है कि आज कितने मेने चाहने वाले वाले है कि है कि सचे वंखता एक और और आट सो के हार्ट सो की इस्टेह स्ट Goo ऑनवी ह्द की लिए लाइव स्ट्रीम कों कि एक एखजार पार आखना होना च्थिए कि रूपा गजर का सरवनास करेगी रूपा आज फिर चंदरपुर में भैड़ियों ने शैर का शिकार किया है रूपा कौन सा आएगा भाई क्यों यू कई पे भी नहीं है रूपा गजर का सरवनास करेगी रूपा आज फिर चंदरपुर में भैड़ियों ने शैर का शिकार किया है रूपा शैर का शिकार करने के लिए जाल बिचार का है रूपा लाड़ लो अगर पेरल को इस परकार लिख दे उसी कूड़ बासा में कोवेट को किस परकार लिखें कि लागो जा रहे हैं ना सुबह 9 बजे स्टेटिक जीके की कलास होती है आपको अना ही अना है क्योंकि कलम पढ़ने वाले नदिया नदी किनारे थारो गावर रशावरिया नदिया कि हनुमा वो हनिमून ले कौन सी है वो वाले खतरनाक वाले कि उसन पढ़ते वाले हैं कि खतरनाक खतरनाक क्या होगा अंसर अरे बहुत इजी ऐसे गभरा क्यों रहे हो भाई तू क्या हुआ इनमें क्या समद्ध है पलसे फिर पलस्तीन फिर पलस्तीन फिर पलस्तीन पलस्तीन तो इतना घबरा क्यों रहे हो विल्कुल चार देगा सभी में क्या हो भाई पलस्तीन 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 तो इतना घबराने वाले कौन सी बात है घबराना नहीं है एक विशे से बासा में एक संक्या इसको इस परकार लिखा जाता है और पांच सो बावन इस परकार लिखा जाता है तो इसका मेनिंग बनाए बई तो ये तो बनाएं लोगे आपको पता बहुत इसजी क्यूसे ने शीदी जिवाद बताने क्या जूरत है तीन है तो तीन को क्या लिखा गया है क्यूं तो क्यूं फिर नो है तो नो कहाँ पर है यह रहा नो को एल तो क्यूं एल कहाँ पर है यह रहा एल ऐसे बनाना है कोई भी बना लेगा यार गुप्त जैसे खुला से समंद है गुप्त का जैसे खुला से समंद है वे से चुपचाप सायद असिस्ता सोर और चुपा चाप बताईए रेखे गुप्स का समंद जिस परकार खुला से है उसी परकार चुप चाप का समंद किसे है भाई जल्द ये कमेंट करिए मेरे लाड़ लो मेरे सूर भी लो सूरों की दर्ती से परनाम करते हैं को राज़स्तान की धरती से कि कटे शे का बाटी है तो कटे बोली मारवाडी जेपुर की शिटी गुला बीमारी राजधानी करू राम राम से करू राम राम से करू खमाहा गणी आओ साथ ही मौ साथ चुर मौ दाल बाटी इप वांट सम मौर come to run thumb board वो यहाँ पे लैस है यहाँ नैस है heritage भी यहाँ का सबसे finest है हर चीज में दिखता है culture, everything high class nothing vulgar सोर, के कुछ देर की कामशी है, फिर सोर आएगा, तुमारा शिर्प वक्त आया है, हमारा सोर आएगा किताब परस्ट क्यूं सन मार्क अरे भाई किताब परस्ट, एलबम अगर मा का दूद पिया तो लाइक ठोके बता माल लेगी बहुत बड़ा डोन है तुछ एसे तुम लाइक नहीं ठोकते है, उल्टा बोल बोल कि दुकाना पड़ता है मा का दूद्ध पिया तो ठोग लाइक हम देखते हैं कौन-कौन पिया आज नहीं पिया तो मत ठोग ना बताओ बेटा पुलार दो ध्यान एकना अंतिम समय है अगर आप तेर्सीज देना चाहते हो तो कमांडो केडमी का एप्लिकेशन डाउनलोड कर लो पले स्टोर से और मात लाड़ लो जिस प्रकार किताब के अंदर क्या होते हैं तो एलबम के अंदर क्या होगी तश्वीरे नहीं होगी तो एलबम किसकी होगी रहे बावरी तरेडों बिन तश्वीरे की कभी एलबम देखिये क्या तुमने शरी सर्प जैसे चिपकली वेशई फूल पती तना गुलबहार गडियाल मगर मच शरी सर्प जैसे चिपकली यानि जिस परकार चिपकली है कि सरी सर्प है उसी परकार फूल का समंद किस से है बताओ देखे जल्दी बताओ मैंने लाड़ लो जल्दी जल्दी गुलबहार य अरे किसे बताओ देखें अरे ये कौन बता रहा बाई तना ये तो रंड में उनको नहीं पता बाई तो तना कैसे बता रहा है तेरी तु साधी और रुके है ना वहाद निगाओ इसको अरे बावली तरेडों ये इसका तुम को शमझ में नहीं आएगा कि गुलबार एक फूल होता है तो जिस परकार ची पकली सरी सर पर उसी परकार गुलबार क्या है एक फूल है ये फूल बहुत कमाल की चीज़ है ये फूल है गुलाब का चमेली का मैं शमझना और अगर आपने समझ लिया तो फिर उसे बता देना आपने समझ लिया तो कम से कम से कम से को बताओ तो देना कि भाई तिरा सीक है राइट टू इनपोर्मेशन आर्टी आई राइट टू इनपोर्मेशन आर्टी आई लगा देना फिर उसके क्वेडियों को बता तो दे ना नहीं तो फाल तूँजा करकाड रहे जिसे ऊशे गौप मोड़ राग लेकल लेकल या योड़ फिशल पूरा लुक में रह यह यह चस्मा यह जट्थिय करेगा यह जट्थिया मारें आदें छेतजा फजेती हती है तुम्हारे साथ कभी हुआ है कैसा स म shaving कि शीम करना करा। और ये से क्यार बाई को फूरूट गई हो या गिर गई हो पिर क्या करेंगे पता कही है, जैसे बाई किर जाएगी ना चाहिए उनकी चाहिए कितनी भी चोट लगिए है, शिङह आप भाई को खड़ी करके रहे तो उचनी को ठोड़े को, अटनछी कूछ ठोड़े पिर अंदर अंदर होएगा फिर रात को फिस मचेगा यार गलत इस्टंड हो गया लाड़ लो निर्देश रख ती पईया तिर्शूल सोटी सी बात तिरंगा इनमें से अलग सांडिये इनमें से अलग कौन सा है बेटा गल्फ्रेंड बोईफ्रेंड में कुछ नहीं है अभी जिन्दगी आपकी केरियर बनाने के याद रखी है ये गल्फ्रेंड बोईफ्रेंड मजाग तक ठीक है इनको सीरियस नहीं लेना है अभी जो आपकी उम्र है ये अपने माबाप के सपने पूरे करने की उम्र है बेटा और अपनी जिंदगी बरबाद ना करें याद रखें इन्हे कामों से दूर है जो आज आपको बाबु सोना बोल रही है न वो दो दिन पहले किसी और को बोल रही तीर दो दिन बाद बे किसी और को बोलेगी ठीक है आ कि प्यार मोबत सब दोका है पढ़ ले बेटा बस यही मोका है ठीक है फिर तुम न अपने दिल को तसलिदेने के लिए बोलोगे रात को जब दो बुझे फोन बीज़ आएगा न बोलेगा वो अपनी भुआ की बेटी से बात कर रही है जहां रखना बेटा इनमें से अलग कौन सा है छोटी सी बात जैसे टी पईया तीन चीज होती है तीन पईये तीन शूल में तीन शूल होते हैं उर्तिरंगा में तीन रंग होते हैं यह अलग हो गई भई ठीक है बेटा सरम फोजी लोग है मेरे आने का इंतजार करते हैं किसी का नहीं लोग देखने के लिए ख़ई ये बिच्छाई रिरते हैं बिलकुल सही बात अलाड़ दो जब फोजी बन जाओगे न उस दिन देखे न तुम ठीक है पहले फोजी बनना लाड़ लोग पहले अपने बदन को अपने आपको सक्सेज करना याद रखिए अगर आप सक्सेज होगे सब चीजे आपको नशीब होगी अगर सक्सेज नहीं होगे बेटा गलत समय पर गलत काम जिन्दगी भर पस्ताओना होता है सही समय पर सही काम जिन्दगी भर खुशी देता है आपका यह समय है आपकी जो उम्र है इस समय जिन्दगी के वो उम्र है कि आप जो चीज चाना चाते हो यानि पाणा चाहते हु उसके लिए मैंत करिए उसके परती शजक हो जाहिए और सबसे पहले अपना टारगेٹ देखे कि मेरा टारगेट किया है और उसके पूरा फोकस करिए केंडरित केंडरित होके पूरा फोकस के साथ आप तैयारी करिए आपका लक्षे पुरा होगा आपके माबाप का समाज में शर उचा होगा याद रखना जो माबाप आज तेरे इसे गर्दन जुखा के चलते हैं तो फौजी बन जाएगा ना पूरा इसे एकड में चलेगा तेरा काका तेरा बाप्पू पूरे गाम ऐसे चलेगा कि मेरा थोरा फोजी है और हर्यानार यूपी वालों की तो पूजमत वो तो इतने उच्छी होके चलेंगे ऐसे उनको तो मोदी छीज़े भी बारी नशार आएगा कि मेरा बेटा फोजी है जी और तुम फिर देखना जैसे तुम नोखरी लगोगे गर परिवार में किसी की साधी होगी न तो तेरे चात-चात आओ-पाओ सब बोलेगा फोजी बनाया जी हमारा नड़का वो देखो जी फोजी है जी वो देखो जी फोजी बनाया है है ऐसे इज़त हो जाएगी और नहीं तो बेटा रंडवा रहेगा देख ले ना रंडवी जिंदगी काटनी पड़ेगी इसलिए सबसे पहले श्क्षे लोगी है इज़त अपनी अपने माबाप की अपने समाझ में अग इज़त बनाएं जिन्नों ने शपना देखा आपके लिए आपसे उमीद रखकिये याद रखना सबसे पहले उनकी उम्मिदों को खरा करना भाई उतरना और अपना लक्षे की तरफ देखना पूरी करना अपने लक्षे को ठीक है इनमें से एक अलग है भाई फूरिये चंद्रमान नक्सत्रों और ब्रहमांड पताओ कौन सा अलग है पहले फोजी बनना है प्यार करो उसी से हाँ अपनी मा का दूद प्या तो लाइक ठोके बतार दो जार पार करके बता देखें लाड ले और लाड ली जिसने अभी तक लाइक नहीं ठोका है मा का दूद प्या तो ठोके बता हम भी देखे देखे कि कितनों ने मा का दूद प्या देखे कि सतर लोगों ने प्याग नहीं प्या सतर कम है मार दो ठुका जल देखे लाड़ो आप मेंसे ज्यादातर लोग मुझे अंडेट परसेंट ये वकील है 90 परसेंट लोग गलत आंसर देंगे भई लाड़ो जा रखना सुबह नो बजे इस्टेरी जी के एक लास में आजाना क्योंकि नदियां है नदियों में से एक इसमेंट पका आएगा नो बजे 100 परसेंट आजाना सारे के सारे अगर नहीं आए आर्सो बच्चे अगर आर्सो के आर्सो नहीं आए देख लेना तुम्हारी खेर नहीं है ठीक है एक इसमेंट पका हो जाएगा तैयार लार्सो आप में से बहुत ज़्यादा गया चांसर दिये है बर्मांड ये तीनों की तीनों चीजे बर्मांड के अंदर आती है सूरिय चंद्रमा और नक्षतर तीनों के तीनों किसके अंदर आते है बर्मांड के अंदर आते है चुहा, घिलैरी, नेवला और सचुंदर, बताओ देगे, बताओ देगे इनने में से अलग को साहा है, जल्दी बताओ भाई, इनने में से अलग बताओ देखे, आरे, जल्दी चेनी में से अलग बताओ, मेरे लाड़ लो, जल्दी चेनी में से अलग बताओ, कि कौन साहीनी में से अलग है, जल्दी, और जो भी लाड़ लो तैयारी करना चाहता है, हमारे यहाँ अकेडमी में, अवाज नी बेढ़ा, अवाज नहीं तो फीच नहीं लाड़ो आशकते हो कुछावन सुटी राजस्थान में यह हमारे केडमी यह लाड़ो अब देखो, इनगे से लग हो जाएगा आपका घिलेरी क्योंकि चुआ, नेवला और चुचुन्दा तीनों बिल में रते हैं रहते हैं बिल में और ये किस में रहती है गोसला में ये गोसला बनाती है के लिए रिपेड पर और ये किस में रहते हैं बिल में और दिल के अंदर रहते हैं ठीक है अगला देखे बेटा कीवी उकाब पेंगविन और सत्र मुर्ग बताएं जिरेखें कोण साल लगे इने में से सर मेरी मिशेज को लड़की हुई ईो तेरी लड़की हुगी ने मिशेज की क्या और तो बहुत बहुत बता जी पहले तो आपके गर लक्षमी आई एיך तो इसका मतलब है भाई जैसा काम वेशा दाम, पेस्टिलिटी के पेसे हैं भाई, राद दिन पढ़ाते हैं, लगी रहता है अकेडमी के, आप आके जाके देखिए, यहां पे अकेडमी के बच्चों से बात करिये किसी से, पता चलेगा, रिजल्ट आएगा तब पता चलेगा, तो इसलिए दो पेसे किसी भी अच्छी चीज़ का पेसा लगता है भाई, लाड़ लो कौन सा इन में से अलग जल्दी बताओ देखें, जल्दी जल्दी बताओ अगर इसका अंसर दिदिए नगत पुरुषकार 500 रुपे का, देखते हैं किसको चाहिए 500 रुपे, 500 रुपे का नगत पुरुषकार, सिताराम बता दे भाई, बता दो भाई, 500 रुपे का नगत पुरुषकार, क्या होगा, 500 रुपे का नगत पुरुषकार चाहिए किसी को, मैं विक्षी की गोली खाता हूँ, जब तक आप 500 रुपे का आपको नगत पुरुषकार दिया दाएगा, जल्दी, सर में आओ अकेडमी में गुरुजी, नो कोई एक्जाम है, ले लो क्या एडमी से नहां आ जाना, देखो, उकाब, अब बोलोगे क्यों, तो कीवी, पेंग्वीन और सत्रमुर्ग, ये तिनों ही क्या है, पक्षी तो है, लेकिन उड़ नहीं सकते, क्या नहीं कट पक्षी है, बताएं भाई, हारीशे परीचे कराते वे, वीना ने का, वो मेरे पती, की पतनी, की बेटी का भाई है, वीना का हारीशे क्या समंद है, गजबगा क्यों सर है, गजबगा बहुत जानदार है, के मन तो मेरा भी करता है, जुमू ना चु गाउ में, आजा दिकी, की स्वन जेनती वा लेगी, तो सुनाओं में लाड़ लो, अगर मा का दूद पिया तो लाइक ठोके बता, ओ ला रहा है बेटा, बताओ अंसर, बताओ जही लाड़ लो जल्दी से, कि मेरे पती की पतनी की बेटी, यानि मेरी बेटी का भाई, यानि मेरा बेटा, तो क्या समझ हो गया, मा हो गई उसकी यार, कितना एजी क्यूशन नहीं आता रहे, इसको छोड़ो ये बहुत एजी क्यूशन, इसको बताओ, क्या हैगा अगला, बताओ देगा लाड़ लो, बताओ, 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 क्या हैगा, बताओ, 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 बता पर फीश से 1,25,000 रुपे डेड़ साल के लिए लाड़ लो तेलेक्सन नहीं होने पर आपको 50,000 रुपे फीश का पूरा का पूरा रुपे वापस कर दिया जाता है सिर्फ आपका डेड़ साल के लिए होस्टल चार्ज काटा जाता है ठीक है दूसरा च्छे महीने का जो हमारा बेच च्छे महा का उसकी फीश से 50,000 रुपे रहना खाना पड़ाए वड़ाए सब टोटल इसी के अंदर है फिजिकल विजिकल किसी भी चीज का कोई भी अलग चार्ज नहीं है अब राजस्तार पुलिस का जो हमारा बेच चल रहा भी उसकी तीन महा की फीश से लाड़ लो 35,000 रुपे कितनी 35,000 रुपे ये फीश से लाड़ लो हमारे अकेडमी की ठीक है इसमें आपको फिजिकल का आ गया रिटन आ गया टाइपिंग सबी परकार की तयारी किराई जाती है ये फीश है अब फिर भी अकर एडिविशन लेना चाहते हो तो कुछामन सीटी आके इस नमबर पे पहले कोल कर सकते हो और बाद में भी कर सकते हो 95888 10608 पर समझ गे बात को अब इसका आंसर बता दीजिए किस किस को आता है नहीं साया दो बिल्कुल सही आंसर ठोका आपने देखो एक परस जोड़ा गया पिर 4 फिर 27 फिर कितना जोड़ा गया बैटा 16 तो देखो एक का क्यूब दूब का स्कॉएर तीन का क्यूब च्यार का स्कॉए इसमें ये जोड़ेंगे कितना जाएगा एक सो सक्ट्यासी बात समझ आई भाई यानि एक का क्यूब दो का स्क्वाइर जोड़ा गया फिर तीन का क्यूब और चार का स्क्वाइर यानि एक संक्या का स्क्वाइर जोड़ा जा रहा है दूसरे का क्यूब जोड़ा जा रहा है तो एक का क्यूब, दो का स्क्वाइर तीन का क्यूब, चार का स्क्वाइर पाथ का क्यूब इसमें जब जोड़ा जाएगा तो 136 आंसर हो जाएगा बात समझ में आई हाँ बेट लाज कहीं से भी आ सकते हो इंदुस्तान में अगर आप कहीं पे भी रे रहे हो वहां से यहां पर आ सकते हो लाड़ लू बताओ क्यों सन मार के जगर क्या आएगा बताओ लाड़ लू बहुत ही जी क्यों सन है तो बहुत ही जी क्यों सन है है जल्दी बताओ और अगर मा का दूद पिया तो लाइक करके बता देगे अगर मा का दूद पिया तो लाइक करके बता हाँ भाई पिया मान गे कर दिया पिया लाड़ने पिया है मान लिया अगर ज्यादा बड़ा डोन है तो लाइक करके बता कि तू बार बार काड के दिखावे फोन ने जा मिला ले रे मिला ले तेरे बड़े डोन ने सो तू पाड़ी पी के आजा तेरा भोल रहा से दम बेटा जहां हम खड़े हो जे वहां मेटरे कतम देखो दो का वर्ग माइनस एक च्यार का वर्ग माइनस एक 6 का वर्ग माइनस एक 8 का वर्ग माइनस एक 10 का वर्ग माइनस एक और 12 का वर्ग माइनस एक तो 6 का वर्ग कितना हो गया माइनस एक एंगे तो इतना ही जी क्यूशन है भई बतो बेटा औपजाल बाई जल्दी बहुत एज़ी बहुत एज़ी बहुत एज़ी वे एज़ी हजी जल्दी बतो लाठो जल्दी जल्दी सर शमू से आपके शमू से नहीं हरयाना से पंजाब से है और हरयाना पंजाब से आपके पठान कोट से पठान कोट जमू के पास में आगे है भी वहाँ से है बहुत यहीजी है भाई गोना दू पलस एक गुनाद दो, साद दूनी चवदा और पलस एक करेंगे तो पंदरा पंदर दूनी तीस पलस एक करेंगे तो 31, 31 को गुनाद दो पलस एक करेंगे तो 63, 63 को गुनाद दो पलस एक करेंगे तो 27, क्या जाएगा बेटा 31, यहनि गुनाद दो और पलस एक किया गया है बासमद आई जो संग्या दी गई है उसको पहले दो से गुना फिर पलस एक किया गया है चलिए अगला क्यूशन आपके समक्ष ये तो बहुत इजी आप कर दोगे करमचारी पुरुष और भाई समंद बतो भाई इनके बीच में करमचारी पुरुष और भाई बताओ देखे जल्दी से लाड़ लो सल्दी मेरे लाड़ लो सलिए बताई देखे आप में से रात को कौन कितनी बज़े तक पढ़ता है इमानदारी से अपना टाइम लिखिए इमानदारी से अपना टाइम लिखिए कि आप रात को कितनी बज़े तक पढ़ते हैं जल्दी से अपना अपना टाइम लिखिए दे कि रात को कौन कितनी बज़े तक पढ़ता है इमानदारी रखना भाई जूट नहीं इमानदारी से सादे बारा राहुल अच्छा ग्यारा देखे तुसरी ओहो आल लाही तक्षे खुमर बोला सर पूरी रात पढ़ता हूँ अब मैं तो सौओं गुर्जी तु तो सौज़े बैटा मतलब ज्यादा तर लोग बारा बज़ेगे आसपास का टायम बता रहे मतलब गुर्जी रात दो बज़े तक अच्छा जी लाड़ो इस कांसर हो जाएगा सी कि मान लोग कुछ करमचारी भाई भी होते हैं और कुछ भाई पुरुस होते हैं भाई तो 100% पुरुस होगे अरे लाड़ तो यह नहीं होगा यह होगा क्योंकि पुरुस के अंदर ही भाई आएंगे और कुछ पुरुस करमचारी यह होगा बेटा भी आंसर होगा इसका में से नए लोग कितने हैं यहाँ पर नए लोग कितने हैं वो लिके वाई न्यू और यह है आपका आज का स्वाइब कर दो यहाँ पर नहीं है यह आपको आज का आज कि आज के सारे के ठीक है जितने भी नए है चैनल को सब्सक्राइब कर ले ना बेटा SSC GD के हर सिप्ट का हर एक paper का आपको analysis यहां मिल जाएगा कि आज के paper में कौन से क्यों सनाए, किस परकार के क्यों सनाए, किस subject से कितने politics कितने, जोगरों भी कितने, करंडी के, के से के से क्यों सनाए, ठीक है तो जितने भी नए वाले, अब हाँ important जान खारी चैनल के उपर आप देखिए, live session के उपर एक link पेस्ट किया गया उस link पे click करिए, और आप SSC GD का जो computer पर किस परकार के आपके सामने paper होगा उसको अपने mobile चे जाच के देख लीजी भई, वो जो link दिया हुआ ना, जो pin किया हुआ उपर उस पे click करिए, और उसमें फिर नीचे scroll करके जाए, एक click now लिखावा मिलेगा, क्या मिला? click now, उस पे click करना, आपके automatically एक paper खुल जाएगा, उस पे sing in करना तो फिर आप वहाँ से, आपके सामने एक model paper दिखेगा, यनि मोग्टेज के किस परकार का आप पैसे जीडे में paper होगा, computer पे पूरा चाप पूरा चीजे, नियम, काईदे, खनून सब मिल जाएंगे, तो आप एक बार check कर लिजे बेटा, ताकि उस दिन आप कोई भी गल्ती ना करो, उपर link दियावा है, उस पर click कर लीजिए, ठीक है, सभी को मोबाइल में दिख जाएगा, ये link दियावा है, इस link पर click करिए, मोबाइल में दिख जाएगा बेटा आपके, तो सभी को, सुबरात्री, good night, मिलते हैं सुबह 9 बजे, बताओ आप मेंसे सुबह 9 बजे को को नाएगा, ये तुम तौ आओगे आओगे, तुम कहा जाओगे, बोल रहे हम, तौ तौ आओगे आओगे, कि मैं रंग सर्बतों का, तू मिठ घात का पानी, तुझे खुद मेगोल देतो, मेरे यार बात बन जा, तू मिठ घात का पानी, सजरा सवेरा तेरा चनवर का कजरा अंदेरा मेरी जलती लो कत तरा मिला जो तेरे दर बर का बज़ा दे दीजेवाले बाबु मेरा गाना बज़ा दे तू ही रे तू ही रे ओके लाड़ लो सुबह मिलते हैं नो मुझे जैहन जै भारत लव यू बाई ओल बहुत ज्यादा प्यार आप सबी को बहुत ज्यादा प्यार